इस्राइल पर एक नई मुसीबट तूट पड़ी है इस्राइल के साथ वही होने जा रहा है जिसका उसे डर था क्योंकि एरान से एक ऐसी खबर आई जिसने अमेरिका तक को डरा दिया है बहुत डरा दिया है इरान ने एक ऐसा कदम उठाया जिसे लेकर गाजा के युद्ध का फैसला पलट तो इस्रेल ऐसे काउंटर करेगा इस्रेल को यकीन हो गया है कि इरान ने एटम भम बना लिया है अब उसके पास खुद को बचाने के लिए यही मिसाइल डिफेंस सिस्टम है ये है इस्रेल का एरो मिसाइल डिफेन्स सिस्टम ये हमेशा तभी एक्टिव होता है जब इस्रेल पर लॉन रेंज मिसाइल से हमला होता है एरो सिस्टम ने इस्रेल को यमन से फायर की गई बैलेस्टिक मिसाइल से बचाया लेकिन क्या ये सिस्टम अब इरान के अचम भंब से बचा पाएगा? क्योंकि इरान को लेकर खबर बहुत खतरनाक है और इसका सबसे बड़ा खत्रा इसरेल को सता रहा है पूरे इसरेल में परवानो भंब का सायरन बचने लगा है चाहे वो राजधानी तेल अवीग हो या फिर हाइपा या फिर कोई और इसरेली शहर इस वक्त हमास के रॉकेट से जादा खौफ इरान की मिसाईल का है क्योंकि अब उसमें परवानो भंब भी फिट हो सकता है अमेरिका दावा कर रहा है कि इरान के पास अब इसरेल तक पहुचने वाली मिसाईल भी है और उसमें लगाने के लिए एटम भंब इरान के परमाणू ठेकानों को लेकर IAEA यानी अंतराश्विय परमाणू उर्जा एजनसी की एक बहुत ही सीक्रेट रिपोर्ट ने इसरेल और अमेरिका को बहुत ज्यादा डरा दिया है IAEA की सीक्रेट रिपोर्ट में दावा किया क्या है कि इरान ने 60 प्रतिशत तक समवर्धित यूरेनियम एकठा कर लिया है अब कहा जा रहा है कि बहुत जल्दी इरान इससे 3 एटम भंब बना सकता है इरान का यूरेनियम का स्टॉक 6 किलो 700 ग्राम से बढ़कर 128 किलो तक महुच गया है एक पर्माणो भंब बनाने के लिए यूरेनियम का 90 प्रतिशत तक समवर्धन करना जरूरी है और दावा किया जा रहा है कि इरान ने 60 प्रतिशत तक समवर्धन कर लिया है हलाकि 90 प्रतिशत तक समवर्धन करने और बंब बनाने में उसे कई महीने लग सकते है यानि इरान अब पर्माणो बंब बनाने के बहुत करीब है ऐसे दावे इसरेल और अमेरिका लगातार करते रहे है इसरेल ने हमेशा कहा है कि वो इरान को पर्माणो बंब नहीं बनाने देगा अमेरिका भी इरान के पर्माणो कारिक्रम को लेकर इसरेल की हां में हां मिलाता आया है इस वक्द पूरा पश्यमेशिया बहुत बड़े युद्ध के बीच सो लग रहा है इरांग से लेकर इज्रैल और तुर्की से लेकर सौधिय अरब घाज़ा पट्टी में हो रही बंबारी में पूरे अरब वर्ल्ड को बारूद के टेर पर बैठा दिया है अब पर्माणू बं को लेकर इरांग वाले खत्रे ने इस्रैल और अमेरिका का डर्वाला मीटर रेड लेबल पर ले आया है इस कांटे पर एतना प्रेशर है कि ये कभी भी वर्ल्ड वार बनकर तूट सकता है क्योंकि एरां कह चुका है कि उसके पास ऐसी मिसाइल है जो लाँच होने के 400 सेकंड के अंदर इस्रैल पर जाकर तबाही मचा सकती है एरां अब हाइपरसोनिक मिसाइल तयार कर चुका है उसकी बलेस्टिक मिसाइल को इसरैल आरन डूम से नहीं गिरा सकता और इरान का दावा है कि इसराइल हो या फिर अमारिका का मिसाइल डिफेंस सिस्टम। उसकी मिसाइल के खिलाफ कोई दीवार काम नहीं करेगी। इस वक्त इरान के परमाणू कारेक्टरम को लेकर जो खबरें हैं उसे लेकर सबसे सीक्रेट परमाणू अट डे बर सब की नज अभी इरान ने 6 स्पॉट पर नियोप्लियर रियक्टर लगाये हुए हैं लेकिन इन में से 2 एहम साइट है पहली जगह है नतांस और दूसरी जगह है फोड यहां है अंडर्ग्राउन नियोप्लियर साइट जहां इरान सबसे ज्यादा गुडवत्ता के यूरेनियम एह नतांस नियोप्लियर साइट की 2002 की तजवीर है 2002 से 2020 तक इस साइट का इरान ने बहुत विस्तार किया है वहीं फोडो वाले नियोप्लियर साइट की पहली सेटलाइट तजवीर 2009 में सामने आई थे यहां भी 2002 से 2020 तक इरान काफी काम आगे बढ़ाया है। दावा किया जाता है कि इरान सबसे अधिक यहीं योरेनियम संवर्तित कर रहा है। इरान के पास अभी एटम बम नहीं है। यह बाग तो पुखता तोर पर अमेरिका भी मानता है। लेकिन इसरेल के पास एटम बम है। इससे कोई इनकार नहीं करता। दावे के मताबिक आज की तारीक में इसरेल के शांत रेकिस्तान में नेगेव परमाणू रिसर्च सेंटर है। जहां ताखतवर हत्यार बनाने का काम किया जाता है। स्टॉक होम इंटरनाशनल पीस रिसर्ट्स इंस्ट्यूट के मुताबिक इस्रैल के पास करीब 90 परमाणो बम है जो पूरे पश्यमेशिया को पिगले हुए बेत में तब्दील कर सकते हैं घाजा में बंबारी के दवरा इसरेल के मंग्री परमाणो बम इस्तिमाल करने की भी सलाव ती जिसे बाद में नेतन्याहो ने खारिश कर दिया लेकिन इसी बयान से साफ हो जाता है कि इस्राइल जिस्पम को चुपाने की कोशिश कर रहा है वो भी दुनिया के लिए बड़ी तबाही की बचा बन सकता है और बीरान के पर्माणु कारेकं को लेकर ये दुश्मनी और हतरना को जाती है इसराइल एकारेकं को ड्यूखने की कि आपके लिएल भी झाता है इस्राइल और एराग एक दूसरे के सबसे बड़े दुश्मन हैं दोनों ही एक दूसरे को मिटाने की धम्तियां देते हैं इस्राइल को लेकर इराग बहुत आक्रामक रहा है और उसे नक्षे से मिटाने की बात भी करता रहा है यही हाल इसरेल का है जिसके निताओं ने भी पर्माणू धंकियां देनी शुरू कर दी है घाजा में युद्ध के बीच अब वर्ल वार का खत्रा लगातार बना हुआ है जिसमें इसरेल और इरान दो बड़े कैम्प मन कर उभर सकते हैं वैसे रूस और योकरेन की युद्ध की वज़े से इरान की ताकत का डंका पूरी दुनिया में पहले ही बच चुका है इरान के ड्रोन पूरी दुनिया में मशूर हो चुके हैं और अब उसकी मिसाइल टेक्नोलोजी को भी इरान और इसरेल अपने लिए बहुत बड़ा खत्रा मानते हैं इरान अब अपनी इसी ताकत को दिखाकर अमेरिका और इसरेल दोनों को चैलेंज कर रहा है हना कि इसरेल से पहले उसमें अमेरिका की फौजी अड्डों को अपने टार्केट पर ले लिया है इरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस हैं और इनमें कुल 40,000 से ज़ादा अमेरिकी सेनिक तैना थे इसमें कोवैर्ट में 10 सेन अड्डे हैं और यहां अमेरिका के 13,000 से ज़ादा सेनिक हैं बहरीन में अमेरिका ने 12 अड्डे बनाए हैं और यहां उसके 3700 से ज़ादा फौजी तैना थे सुधी अरब में अमेरिका के 10 मिलिटरी वेस है, यहां 3000 अमेरिकी सैनिक तैनाथ है ओमान में अमेरिका के 6 अट्डे है, यहां उसके 600 सैनिक तैनाथ है सैयोक्त अरब अमिरात में अमेरिका के 3 अट्डे है और यहां उसके 5000 सैनिक तैनाथ है कतर में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी वीस है और यहां 13,000 अमेरिकी सैनिक रखी गए हैं यह वो देश हैं जहां से इरान बहुत ज्यादा करीब है यही वज़े है कि इरान अब अमेरिका को इस इलाके में बरदाश्ट नहीं करना चाहता क्योंकि उसे लगता है कि अमेरिका इन ही अट्डों से उस पर नसर रखता है और यही से वो कभी भी इरान के नियोक्लियर अट्डों पर हमला कर सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि खाड़ी देशों में अमेरिका के जितने भी अट्डे हैं वहाँ उसके बहुत ही खतरना खतियार तैनात रहते हैं यहां अमेरिका का F-16 भी है, F-15 भी है, F-18 भी तैनात है और मौके मौके पर F-22 और F-35 जैसे स्टेल्थ पाइटर भी अमेरिका यहां तैनात करता रहता है इसमें इरान के लिए सबसे बड़ा खतरा है कतर का अल-उदैद एयर बेस जो पूरे पश्ची मेशिया में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है यहां अमेरिका के अलावा प्रेटन के रोयल एयर फोर्स भी तैनात है दूनों देशों के यहां करीब डेड़ सो फाइटर जेट और पाकी विमान और ढून तैनात रहते हैं यहीं से अमेरिका पूरे पश्ची मेशिया पर नजर रखता है यही वज़े है कि इरान ने अब अमेरिका को वानिंग देनी शुरू कर दी है और इस बार अमेरिका इरान की धंकियों को हलके में नहीं ले सकता इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागर तक जितना भी इलाका है यहां इरान का थास दबदबा रहता है अमेरिका के नौ सेना यहां तैनात रहती है लेकिन इरान पर नजरे रखना और किसी भी वक्त युद्ध के लिए तैयार रहना उसके लिए जरूरी होके है